नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, करेंट अफेयर्स की जो सीरीज हमने शुरू की थी पीईटी 2022 परीक्षा के लिए और वीडियो री एग्जाम के लिए, इसका यह पार्ट टू है। पार्ट वन में हमने जनवरी महीने के सभी हंड्रेड और टॉप हंड्रेड जो करेंट अफेयर्स के प्रश्न बन सकते थे उनको हमने कवर किया था, तथा यह इस सीरीज़ का पार्ट टू हमारा है। पार्ट टू में आज हम यहाँ पे कवर करेंगे फरवरी महीने के टॉप हंड्रेड करंट अफेयर्स के प्रश्नों को। ये जो आपके प्रश्न होते हैं वन लाइनर्स के फॉर्म में होते हैं, तो मोस्ट सेलेक्टेड जो भी प्रश्न आपके मंथली वाइज बन रहे हैं उनको हम आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। तो ये हमारा पार्ट टू है, जनवरी का हमने अपलोड कर दिया है, तथा आज के इस वीडियो में हम फरवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के प्रश्नों को कवर करेंगे। यह जो आपकी करंट अफेयर्स की सीरीज है पीईटी 2022 परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसके अलावा वीडियो का जो री एग्जाम होने वाला है इसके लिए भी यह सीरीज़ काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद है। पीईटी के लिए तो यह रामबाण सीरीज है, क्योंकि 10 नंबर का करंट अफेयर्स आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, तो 10 नंबर की कंप्लीट तैयारी आपकी इस और सीरीज़ के माध्यम से हो जाएगी। तो इस सीरीज़ को आपको डेली बेसिस पर फॉलो करते रहना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने है, प्रधानमंत्री की सुरक्षा में चूक की जांच के लिए केंद्रीय गृह मंत्रालय के द्वारा गठित समिति का अध्यक्ष किसे बनाया गया था? पंजाब की यात्रा के दौरान आपको याद होगा और प्रधानमंत्री जी की सुरक्षा में चूक हो गई थी फरवरी के महीने में, तो उसी और सुरक्षा चूक यानी कि सिक्योरिटी में जो चूक हो गई थी उसकी जांच के लिए दो समितियां बनाई गई थी। एक तो हमारा जो गृह मंत्रालय था उसके द्वारा एक समिति बनाई गई थी और एक अलग से सुप्रीम कोर्ट के द्वारा समिति बनाई गई। तो सुप्रीम कोर्ट वाली समिति के और की अध्यक्षता थी किसके पास, यह आप हमें बताएंगे कमेंट बॉक्स में। और यहाँ पे जो प्रश्न में पूछा गया है, और केंद्रीय गृह मंत्रालय मंत्रालय के द्वारा जो गठित समिति थी इसका अध्यक्ष किसे बनाया गया था, तो सुधीर कुमार सक्सेना को। काफ़ी महत्वपूर्ण है, आपको याद रखना है। केंद्रीय गृह मंत्रालय के द्वारा जो गठित समिति थी उसका अध्यक्ष बनाया गया था सुधीर कुमार सक्सेना को। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा किसकी अध्यक्षता में समिति का गठन किया गया था, इसके लिए आप हमें इसका जवाब कमेंट बॉक्स में देंगे। और दुनिया के पहले पौधे से प्राप्त कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को मंजूरी देने वाला देश कौन सा था, तो कनाडा था। इसके बारे में आपको याद रखना है। और भारत के पहले ई वेस्ट इको पार्क की स्थापना कहाँ पर की जा रही है, तो आप याद देखिएगा भारत का पहला जो ई वेस्ट इको पार्क है इसकी स्थापना जो है नई दिल्ली में की जा रही है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, नई दिल्ली में। और पोलियो राष्ट्रीयकरण टीका, पोलियो राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस यानी कि पोलियो नेशनल इम्यूनाइजेशन डे 2022 कब मनाया गया था, तो 27 फरवरी को यह दिवस मनाया गया था।
और भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी नामक जो अभियान था, इसकी शुरुआत किस मंत्रालय के द्वारा की गई थी? काफ़ी महत्वपूर्ण यह पहल थी। तो भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी नामक जो अभियान था, इसकी शुरुआत की गई थी एजुकेशन मिनिस्ट्री के द्वारा, शिक्षा मंत्रालय के द्वारा। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, शिक्षा मंत्रालय के द्वारा। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न आपके सामने है, हाल ही में मैक्सिकन ओपन 2022 का खिताब किसने जीता था? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो मैक्सिकन ओपन 2022 का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता था? तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? राफेल नडाल ने। किसने? तो राफेल नडाल ने जो है मैक्सिकन ओपन 2022 का खिताब अपने नाम किया था। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। और इसके बाद जो राफेल नडाल ये स्पेन के रहने वाले हैं, तो इसके बारे में भी आपको याद रखना है। इसके अलावा जो राफेल नडाल थे, इन्होंने 2022 का ऑस्ट्रेलियन ओपन में पुरुष एकल का खिताब भी जीता था। आपको याद रखना है, राफेल नडाल के द्वारा ऑस्ट्रेलियन ओपन में पुरुष एकल का जो खिताब है वह भी जीता गया था। अगला प्रश्न आपके सामने है, ऊसू स्टार्स चैंपियनशिप जो कि मास्को में हुई थी 2022 की, भारत के किस खिलाड़ी ने इसमें स्वर्ण पदक जीता था? तो सादिया तारिक ने जो है इसमें स्वर्ण पदक जीता था। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, सादिया तारिक ने जो है इसमें स्वर्ण पदक अपने नाम किया था। तो इंपॉर्टेंट यह प्रश्न आपके लिए है। अगला प्रश्न आपके सामने है, 2022 के लिए राष्ट्रीय विज्ञान दिवस की थीम यहाँ पे आपसे पूछी गई है, क्या थी? तो 2022 में आपका जो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस है मनाया गया 28 फरवरी को। तो प्रत्येक वर्ष 28 फरवरी का जो दिन होता है भारत में नेशनल साइंस डे यानी कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। और 2022 की इसकी थीम क्या रखी गई थी? सतत भविष्य के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी में एकीकृत एकीकृत दृष्टिकोण। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। राष्ट्रीय प्रोटीन दिवस 2022 कब मनाया गया? तो 27 फरवरी को आपका राष्ट्रीय प्रोटीन दिवस मनाया गया। और इसकी इस वर्ष की थीम रखी गई थी खाद्य भविष्यवाद। तो थीम भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, हाल ही में सिंगापुर वेट लिफ्टिंग इंटरनेशनल 2022 में किसने स्वर्ण पदक जीता? तो मीराबाई चानू के द्वारा जो है इसमें स्वर्ण पदक जीता गया था। तो आप इसे याद कर लीजिएगा, सिंगापुर वेट लिफ्टिंग इंटरनेशनल 2022 में जो है मीराबाई चानू के द्वारा जो है स्वर्ण पदक जीता गया था। हाल ही में जो कॉमनवेल्थ गेम्स संपन्न हुए हैं, इन कॉमनवेल्थ गेम्स में मीराबाई चानू के द्वारा कौन सा पदक जीता गया है? इसका जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि मीराबाई चानू के द्वारा कॉमनवेल्थ गेम्स में कौन सा पदक जीता गया, स्वर्ण पदक जीता गया, रजत पदक जीता गया या कांस्य पदक जीता गया। सही जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे।
डिश टीवी का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया था फरवरी के महीने में? काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो डिश टीवी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था ऋषभ पंत को। और डांडेली क्रोकोडाइल पार्क, भारत का दूसरा क्रोकोडाइल पार्क जो है किस राज्य में स्थापित किया जा रहा है? तो कर्नाटक में यह स्थापित किया जा रहा है, भारत का दूसरा क्रोकोडाइल पार्क। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इस क्रोकोडाइल पार्क का नाम है डांडेली क्रोकोडाइल पार्क। पहला कहाँ पर स्थापित किया गया था? तो पहला जो है चेन्नई में स्थापित किया गया था। World games athlete of the year 2022 का पुरस्कार किसे मिला है? वर्ल्ड गेम्स एथलीट दो हज़ार एथलीट ऑफ द ईयर 2021 जो है आ, किसे दिया गया था? तो आप याद कर लीजिएगा किस भारतीय को। तो यहाँ पे राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? पी आर श्रीदेश और श्रीजेश को आप याद कर लीजिएगा। यहाँ पे जो है world games athlete of the year का पुरस्कार किस भारतीय को दिया गया 2021 के लिए? तो पी आर श्रीजेश को। आपको याद रखना है, केरल से संबंधित हैं ये पी आर श्रीजेश, हमारे भारतीय हॉकी टीम के खिलाड़ी हैं, इनको जो है यह दिया गया। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। टाटा स्टील शतरंज टूर्नामेंट 2022 किसने जीता था? तो मैग्नस कार्लसन ने जो है इसको जीता था, आपको याद रखना है। नॉर्वे के ये खिलाड़ी हैं मैग्नस कार्लसन। हाल ही में एंटोनिया कोस्टा, एंटोनियो कोस्टा को जो है किस देश का पीएम बनाया गया था, प्रधानमंत्री बनाया गया था? तो आप याद कर लीजिएगा, ये पुनः प्रधानमंत्री चुने गए थे पुर्तगाल के। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, पुर्तगाल आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न आपके सामने है, आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितनी रहने का, रहने का अनुमान है? तो आठ से लेके आठ दशमलव पाँच प्रतिशत जो प्रतिशत तक जो है भारत की जीडीपी वृद्धि दर रहने का अनुमान है आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट यह प्रश्न आपके लिए है। फियरलेस गवर्नेंस पुस्तक को किसके द्वारा लिखा गया है? फियरलेस गवर्नेंस पुस्तक को किसके द्वारा लिखा गया है? तो इस पुस्तक को लिखा गया आ, किसके द्वारा? तो किरण बेदी के द्वारा। तो आप इसे याद कर लीजिएगा, पुडुचेरी की उपराज्यपाल ये रह चुकी हैं, पूर्व उपराज्यपाल थी किरण बेदी, इन्हीं के द्वारा जो है फियरलेस गवर्नेंस जो है इसको लिखा गया है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, काफ़ी फेमस बुक है, आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है। हाल ही में कौन सी पहली स्पोर्ट्स यूनिकॉर्न मतलब कौन सी टीम जो है पहली स्पोर्ट्स यूनिकॉर्न इंटरप्राइज बनी थी? तो काफ़ी न्यूज़ में यह टीम थी। तो इस टीम का क्या नाम है? चेन्नई सुपर किंग्स। तो आप याद देखिएगा, पहली यह टीम बनी थी स्पोर्ट्स यूनिकॉर्न, तो इसके बारे में आपको याद रखना है चेन्नई सुपर किंग्स। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, आपसे डायरेक्टली इसके बारे में पूछा जा सकता है। तो भारत की यह पहली टीम थी स्पोर्ट्स यूनिकॉर्न इंटरप्राइज बनने वाली, तो इसके बारे में आप याद देखिएगा चेन्नई सुपर किंग्स। हाल ही में किस राज्य में देश का पहला जियो पार्क की स्थापना की जा रही है?
जियो पार्क की जो स्थापना है कहाँ पे की जा रही है देश के पहले तो मध्य प्रदेश के जबलपुर में। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। महात्मा गांधी और अन्य स्वतंत्रता सेनानियों का एक मंदिर भारत के किस राज्य में बनाया गया है? तो यह बनाया गया था आंध्र प्रदेश में। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, आंध्र प्रदेश में। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न आपके सामने है, भारत और नेपाल ने हाल ही में किस नदी पर मोटर योग्य पुल बनाने के लिए एक समझौता ज्ञापन किया था फरवरी के महीने में? तो मोटर योग्य पुल बनाएँगे भारत और नेपाल मिलकर कहाँ पर? तो महाकाली नदी पर। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, महाकाली नदी पर जो है मोटर योग्य पुल बनाने के लिए समझौता ज्ञापन किया गया था किसके मध्य? तो भारत और नेपाल के मध्य। इसके बारे में आपको याद रखना है। हाल ही में किस देश ने यूसोंग बारह बैलिस्टिक मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया था? तो इस मिसाइल का जो है सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया था उत्तर कोरिया के द्वारा। आप याद रखिएगा, उत्तर कोरिया के द्वारा। हाल ही में शासन में सुधार के लिए किस राज्य के द्वारा प्रोजेक्ट सद्भावना की शुरुआत की गई थी? तो शासन में सुधार करने के लिए, गवर्नेंस में सुधार करने के लिए जो है प्रोजेक्ट सद्भावना को शुरू किया गया था असम की सरकार के द्वारा। तो आप याद रखिएगा, असम की सरकार के द्वारा। किस क्रिकेटर को ICC spirit of the of cricket award 2021 दिया गया है? किस क्रिकेटर को ICC spirit of cricket award 2021 दिया गया था? तो इस क्रिकेटर का नाम है डेरिल मिशेल। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, डेरिल मिशेल जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। आप याद कर लीजिएगा, डेरिल मिशेल को जो है क्या दिया गया था? ICC spirit of cricket award 2021। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। वहीं मैंने आपको बताया था men's cricketer of the year चुना गया था आईसीसी के द्वारा पाकिस्तान के शाहीन अफरीदी को, तथा men's cricketer of the year की जो ट्रॉफी होती है उसको हम बोलते हैं सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी, जो मिली पाकिस्तान के शाहीन अफरीदी को। वहीं महिलाओं की अगर हम बात करें तो महिलाओं की श्रेणी में ICC women's cricketer of the year का पुरस्कार दिया गया था इंडिया की, भारत की स्मृति मंधाना को। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपके सामने है, किस क्रिकेटर को sorry Laureus world breakthrough of the year 2022 award के लिए किस एथलीट को नामित किया गया है? तो किसको नामित किया गया था? तो नीरज चोपड़ा को जो है नामित किया गया था। आप इसे याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, आर्थिक सर्वेक्षण 2021 के अनुसार किस शहर ने बेंगलोर को भारत की स्टार्टअप राजधानी के रूप में प्रतिस्थापित कर दिया था?
तो दिल्ली ने जो है बेंगलुरु को प्रतिस्थापित कर दिया था भारत की स्टार्टअप राजस्थान राजस्थान राजधानी के रूप में। तो इसके बारे में आपको याद रखना है दिल्ली। किफ़ायती और स्वच्छ ऊर्जा में वैश्विक उत्कृष्टता केंद्र किस आईआईटी में शुरू किया गया है? तो आईआईटी धारवाड़ में। इसके बारे में आप याद देखिएगा। गणतंत्र दिवस परेड में किस राज्य को सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार दिया गया था? इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे 2022 के गणतंत्र दिवस परेड की हम बात कर रहे हैं, तो किस राज्य को जो है सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार दिया गया था? तो उत्तर प्रदेश राज्य को। आपको याद रखना, उत्तर प्रदेश राज्य को जो है सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार दिया गया था, तो आप इसे याद कर लीजिएगा। तथा इस झांकी में क्या प्रदर्शित किया गया था उत्तर प्रदेश के द्वारा? तो काशी विश्वनाथ धाम की झलक दिखाई गई थी और ODOP one district one product की झलक दिखाई गई थी इस झांकी में। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। सेकेंड स्थान पे आपका कर्नाटक था और थर्ड स्थान पे जो है इसमें मेघालय था, तो आप याद रखिएगा। भारत का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटरों में से एक जो है परम प्रवेग है, कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो परम प्रवेग जो है भारत के सबसे शक्तिशाली कंप्यूटरों में से एक है परम प्रवेग, इसको स्थापित किया गया है कहाँ पर? तो आप याद कर लीजिएगा आई I S C में, I S I I S C Bengaluru जो है यहीं पे इसको स्थापित किया गया है, तो आप इसे याद कर लीजिएगा। तथा वर्तमान में दुनिया का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर कौन बन गया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपसे डायरेक्टली पूछा जा सकता है इसके बारे में कि वर्तमान में दुनिया का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर कौन सा है। तो हाल ही में फ्रंटियर, आप याद कर लीजिएगा, फ्रंटियर नामक जो सुपर कंप्यूटर है यह दुनिया का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर का खिताब इसको दिया गया है। यह किस देश का सुपर कंप्यूटर है? तो अमेरिका का, यूएसए का यह सुपर कंप्यूटर है फ्रंटियर, जो कि वर्तमान में दुनिया का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर बन गया है। तो आपको याद रखना है। इससे पहले कौन था? तो इससे पहले जापान का फुगाकू हुआ करता था दुनिया का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर, परंतु हाल ही में इस वर्ष में जो अमेरिका का फ्रंटियर है इसने उसको पीछे करके पहला स्थान हासिल किया। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। वहीं भारत का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर कौन सा है? तो परम सिद्धि एआई, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपके सामने है, चंद्रयान थ्री किस वर्ष में लॉन्च किया जाएगा? चंद्रयान थ्री मिशन किस वर्ष में लॉन्च किया जाएगा? तो 2022 में जो है आपका चंद्रयान थ्री लॉन्च किया जाएगा, तो आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपके सामने है, इक्रीसैट कहाँ पर स्थित है? इक्रीसैट, इक्रीसैट कहाँ पर स्थित है? इक्रीसैट का पूरा नाम मैं आपको बता देता हूँ, International Crops Research Institute for Semi Arid Tropics, इसको हम शॉर्ट फॉर्म में इक्रीसैट कहते हैं। इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा हैदराबाद में। अब यह न्यूज में क्यों था? क्योंकि इसने हाल ही में अपनी पचासवीं वर्षगांठ मनाई है, जिस कारण से यह न्यूज में था। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और किस देश ने 2021 में भारत के व्यापारिक भागीदार के रूप में शीर्ष स्थान प्राप्त किया था? तो भारत के व्यापारिक भागीदार के रूप में शीर्ष स्थान प्राप्त किया गया था अमेरिका के द्वारा, तो आप इसे याद कर लीजिएगा। और शीतकालीन ओलंपिक 2022 में एकमात्र भारतीय एथलीट आरिफ खान किस खेल से संबंधित हैं? इंपॉर्टेंट है, आरिफ खान का संबंध किस खेल से है? तो इनका संबंध था अल्पाइन स्कीइंग से। इसके बारे में आपको याद रखना है, ये एकमात्र भारतीय एथलीट थे आरिफ खान जिन्होंने शीतकालीन ओलंपिक खेलों के लिए क्वालिफाई किया था तथा इनके खेल का नाम है alpine skiing. Most important exam के लिए आपका करंट अफेयर्स का प्रश्न है। और हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट टीम ने दुनिया में पहली बार एक हजारवां वनडे मैच खेला? तो एक हजारवां वनडे मैच और किसने हाल ही में खेला था? तो एक हजारवां जो वनडे मैच है हाल ही में खेला गया इंडिया के द्वारा। कहाँ पर खेला गया था? तो नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला गया था यह मैच भारत और वेस्ट इंडीज के मध्य। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। और हाल ही में भारत ने कितनी बार अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप जीता है? तो पांचवी बार, आप याद कर लीजिएगा। हाल ही में भारत ने पांचवी बार जो है अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप जीता है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा 2019 और 2022 का जो अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप है यह भारत के द्वारा जीता गया। इसके साथ ही भारत जो है अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप प्रतियोगिता को जीतने जीतने वाला मतलब जीतने पांच बार भारत के द्वारा जीत ली गई है यह अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप प्रतियोगिता। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, हाल ही में 9.9 करोड़ साल पुराने पूरी तरह से संरक्षित फूल किस देश में खोजे गए थे? तो 9.9 करोड़ साल पुराने जो है पूरी तरह से संरक्षित फूल जो है खोजे गए हैं। और कहाँ पर? तो म्यांमार में। आप याद देखिएगा म्यांमार में। और हाल ही में किस नौसैनिक जहाज से ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का परीक्षण किया गया था? और किस नौसैनिक जहाज से जो है ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का परीक्षण किया गया था? तो आईएनएस विशाखापट्टनम से। कहाँ, किस और किससे? तो आईएनएस विशाखापट्टनम से, आप याद रखिएगा। हाल ही में किस राज्य ने 15 फरवरी को शहीद दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की थी?
तो 15 फरवरी का जो दिन है कौन सा राज्य शहीद दिवस के रूप में मनाएगा? तो बिहार राज्य जो है 15 फरवरी का जो दिन होगा उसको शहीद दिवस के रूप में सेलिब्रेट करेगा, मनाएगा। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस 2021 कब मनाया गया? इंपॉर्टेंट है। तो अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस 2021 आपका मनाया गया 21 फरवरी को। तो इसके बारे में आपको यहाँ पे 21 फरवरी की 2022 कर लीजिए। तो 2022 का यानी प्रत्येक वर्ष ही आप याद कर लीजिए, प्रत्येक वर्ष जो आपका अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस है यह 21 फरवरी को ही मनाया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है। हाल ही में अरुणाचल प्रदेश ने अपना छत्तीसवां स्थापना दिवस कब मनाया? अरुणाचल प्रदेश ने अपना जो छत्तीसवां स्थापना दिवस है कब मनाया था? तो 20 फरवरी को मनाया था। इसके बारे में आपको याद रखना है, अरुणाचल प्रदेश ने अपना जो छत्तीसवां स्थापना दिवस था यह 20 फरवरी को सेलिब्रेट किया था, मनाया था। तो आप याद कर लीजिएगा 20 फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी को जो है यह अरुणाचल प्रदेश राज्य बना था, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, कौन सा भारतीय शहर जो है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति सत्र 2023 की मेजबानी करेगा? तो यह शहर है हमारा मुंबई, तो आप याद कर लीजिएगा अब मुंबई शहर जो है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति सत्र 2023 की मेजबानी करेगा, तो मुंबई आपका राइट आंसर हो जाएगा। मेरी पॉलिसी मेरे हाथ अभियान को किस योजना के कार्यान्वयन के लिए शुरू किया गया है? तो आप याद कर लीजिएगा इसको जो है शुरू किया गया था प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के कार्यान्वयन के लिए। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, मेरी पॉलिसी मेरा हाथ अभियान को जो है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के कार्यान्वयन के लिए शुरू किया गया था हाल ही में, तो आप याद कर लीजिएगा। इसके बाद हाल ही में म्यूनिक सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस का आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो यह जर्मनी में आयोजित किया गया था म्यूनिक सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस। और हिलाले पाकिस्तान 2022 पुरस्कार किसे प्रदान किया गया था? तो बिल गेट्स को दिया गया था। हाल ही में किस खिलाड़ी ने प्रथम श्रेणी में पदार्पण पर ट्रिपल सेंचुरी लगाकर विश्व रिकॉर्ड बनाया था? तो साकिबुल हसन। आप याद कर लीजिएगा, साकिबुल हसन ने अपने डेब्यू मैच में ट्रिपल सेंचुरी लगाकर विश्व रिकॉर्ड बनाया। तो अब नाम आपको याद रखना है साकिबुल हसन, ये बिहार के खिलाड़ी हैं, तो आप याद रखिएगा। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, और किस कंपनी को भारत का सबसे भरोसेमंद सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी का पुरस्कार दिया गया था? तो आप याद कर लीजिएगा कोल इंडिया लिमिटेड को, जो है कोल इंडिया लिमिटेड, इसी को जो है भारत का सबसे भरोसेमंद सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी का पुरस्कार दिया गया था। आप याद कर लीजिएगा Coal India Limited. Dada Saheb Phalke international film पुरस्कार 2022 में किस फिल्म को जो है फिल्म ऑफ द ईयर चुना गया था?
तो फिल्म ऑफ द ईयर जो है किस फिल्म को चुना गया था? तो पुष्पा द राइज को, आप याद कर लीजिएगा। और दादा साहेब फाल्के इंटरनेशनल फिल्म पुरस्कार 2022 में किस फिल्म को फिल्म ऑफ द ईयर चुना गया था? तो पुष्पा द राइज को, आप इसे याद कर लीजिएगा। वहीं इसमें जो है बेस्ट फिल्म का पुरस्कार किसको दिया गया था? तो बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया था इसमें जो है शेर शाह को, तो इसके बारे में भी आपको याद रखना है। इसके बाद बेस्ट एक्टर का पुरस्कार दिया गया था रणवीर सिंह को उनकी पिक्चर 83 के लिए। इसके बाद आपका बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया था इसमें कृति सेनन को उनकी पिक्चर मिमी के लिए। और आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन टू फिल्म का अवार्ड दिया गया था आशा पारेख को। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। वहीं प्रश्न में क्या पूछा गया है, फिल्म ऑफ द ईयर का पुरस्कार दिया गया पुष्पा द राइज को। झुकेगा नहीं पुष्पा जो डायलॉग है इसी फिल्म में है, तो इसी को यह पुरस्कार दिया गया था। हाल ही में वेदांता कंपनी द्वारा राजस्थान में कहाँ तेल के कुएं की खोज की गई थी? काफ़ी महत्वपूर्ण है। वेदांता कंपनी के द्वारा राजस्थान में कहाँ पर तेल के कुएं की खोज की गई थी? तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? बाड़मेर में। कहाँ? तो राजस्थान के बाड़मेर में जो है तेल के कुएं की खोज की गई थी वेदांता कंपनी के द्वारा, तो आप याद रखिएगा। हाल ही में खोजी गई सबसे बड़ी गैलेक्सी कौन सी है? हाल ही में सबसे बड़ी गैलेक्सी की खोज की गई थी, तो इस सबसे बड़ी गैलेक्सी का क्या नाम है? तो सबसे बड़ी गैलेक्सी जो हाल ही में खोजी गई है इसका नाम था एल्सिनस, एल्सिनस। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, यह सबसे बड़ी गैलेक्सी है जो हाल ही में खोजी गई थी। ये फरवरी महीने का करंट अफेयर्स का प्रश्न है, तो इसके बारे में आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। तथा किसके द्वारा खोजी गई थी? तो नासा के वैज्ञानिकों के द्वारा खोजी गई थी। नासा आपकी अमेरिका की स्पेस एजेंसी है। तथा पचासवां प्रश्न आज का है, शीतकालीन ओलंपिक 2022 में सबसे ज़्यादा पदक किस देश ने जीता था? तो विंटर ओलंपिक्स 2022 में सबसे ज़्यादा पदक तालिका में नंबर एक पर देश था आपका नॉर्वे, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तो दोस्तों यह जो हमारा करंट अफेयर्स का सेट टू है, सिर्फ यहाँ पे हम आज पचासी प्रश्नों को कवर करेंगे। वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इस वजह से यहीं पे हम इसको रोकते हैं। तो फरवरी के पचास प्रश्नों को हमने यहाँ पे कवर कर लिया है, बाकी के फरवरी के पचास प्रश्न अगले भाग में हम कंप्लीट कर लेंगे। तो डेली बेसिस पर आपको यह करंट अफेयर्स का वीडियो मिलता रहेगा। किसी कारणवश अगर वीडियो अपलोड नहीं हो पाता है तो अगले दिन और एक दिन गैप के बाद भी अपलोड हम करते रहेंगे, लेकिन एग्जाम तक जो आपकी यह सीरीज है पूरी तरह से समाप्त कर दीजिए कर दी जाएगी। एग्जाम से एक महीने पहले ही यह सीरीज आपकी पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगी। जनवरी से लेके सितंबर तक के सभी करंट अफेयर्स के प्रश्न आप तक पहुंचा दिए जाएंगे। तो चलिए वीडियो को यहीं पे रोकते हैं। तो thank you, thanks for watching, thank you.